पकड़ लो हाथ बनवारी, नहीं तो डूब जाएंगे, हमारा कुछ न बिगड़ेगा, तुम्हारी लाज जाएगी। पकड़ लो हाथ बनवारी। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। ओम श्री गणेशाय नमः। हरे कृष्णा। नमस्कार भक्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Great MS Voice में। हे प्रिय भक्तों, आज हम आषाढ़ मास महात्म्य के तेईसवें अध्याय का श्रवण करेंगे और साथ ही जगन्नाथ भगवान और उनके भक्त की बहुत ही सुंदर कथा का रसपान करेंगे। तो आइए मन में गौरी पुत्र गणेश, भगवान श्री हरि और अपने इष्ट, अपने आराध्य का ध्यान करते हुए कथा का रसपान करते हैं। तो प्रेम से बोलिए गौरी पुत्र गणेश भगवान की जय। जय श्री हरि विष्णु। ओम नमः शिवाय। हे प्रिय भक्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारे प्यारे जगन्नाथ जी प्रतिदिन स्वादिष्ट छप्पन भोग स्वीकार करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं इतना भारी भोजन लेने के बाद उन्हें कड़वी दवाई भी खानी पड़ती है और वह दवाई उन्हें कौन देता है? तो आइए आज इसी रहस्य से पर्दा उठाते हैं और आपको मिलवाते हैं जगन्नाथ जी के एक और महान भक्त से, जिनका नाम है लांदी माता। कुछ वर्षों पूर्व जगन्नाथपुरी में लांदी माता नामक एक वृद्ध स्त्री रहती थी। भगवान जगन्नाथ के प्रति उनका समर्पण अद्वितीय था। एक पुत्र के रूप में वे जगन्नाथ जी को असीम प्रेम करती थी। हे प्रिय भक्तों, माता के प्रेम की कोई सीमा हो सकती है क्या? वह तो अपने संतान के हित की सुरक्षा हेतु किसी भी हद तक जा सकती है। तो बस वात्सल्य भाव के सागर में डूबी हुई हमारी लांदी माता ने सोचा कि मेरा पुत्र जगन्नाथ दिन में इतने प्रकार के तरह तरह के व्यंजनों को स्वीकार करते हैं, अगर इतना मीठा और नमकीन खाएगा तो उसके पेट की स्थिति क्या होगी? घी से बने हुए इतनी मिठाइयाँ खाने के बाद उसके उदर की जठराग्नि भी मंद पड़ जाती होगी। नहीं नहीं, मेरे पुत्र को मैं ऐसे दर्द में कैसे देख सकती हूँ? तो बस यही सोचकर लांदी माता प्रतिदिन भगवान जगन्नाथ जी के लिए थोड़े से नीम की पत्ती की ले लेकर जाने लगी, जिससे कि उनके पेट में भोजन का ठीक तरह से पाचन हो जाए और उनके शरीर के लिए भी लाभप्रद रहे।
हे प्रिय भक्तों, भगवान जगन्नाथ जी से मिलने आने वाले भक्त और उनके सेवक उन्हें अत्यंत स्वादिष्ट छप्पन भोग खिलाते थे, लेकिन लांदी माता जगन्नाथ जी के लिए कड़वे नीम पत्ती की ले लेकर जाती थी। हे प्रिय भक्तों, आपको क्या लगता है, भगवान जगन्नाथ इस कड़वी नीम पत्ती का स्वीकार करते होंगे? तो आइए देखते हैं। एक दिन क्या हुआ कि लांदी माता अपने पात्र में नीम की लेई लेकर मंदिर के द्वार पर पहुंची और अंदर प्रवेश करने ही जा रही थी कि तभी द्वार पर खड़े सैनिकों ने उन्हें रोक लिया। सैनिकों ने उनसे कहा, हे वृद्ध स्त्री, तुम इस पात्र में क्या लेकर जा रही हो? लांदी माता ने बड़े ही प्रेम पूर्वक कहा, मेरा पुत्र प्रतिदिन इतने व्यंजन खाता है ना, तो उसके उदर में अजीर्ण और अपच हो जाता है, इसीलिए मैं अपने पुत्र के लिए थोड़ी सी नीम पत्ती लेकर जा रही हूँ। यह सुनकर सैनिकों ने हंसते हुए कहा, अरे वृद्ध स्त्री, तुम्हारा पुत्र इस मंदिर में रहता है क्या? तो लांदी माता ने कहा कि हाँ हाँ, वह बड़ी बड़ी आंखों वाला है ना, जो रत्न के सिंहासन पर बैठा है, वही तो मेरा पुत्र है। वह प्रतिदिन मेरी नीम पत्ती ले की प्रतीक्षा करता है, तो कृपया मुझे अंदर जाने दीजिए। यह सुनकर सैनिकों को क्रोध आ गया और उन्होंने कहा, अरे मूर्ख स्त्री, क्या भगवान जगन्नाथ तुम्हारे पुत्र हैं? वह तो तीनों लोकों के नाथ हैं और उन्हें पूरे दिन में इतने स्वादिष्ट व्यंजन मिलते हैं, क्या उनसे उन्हें संतुष्टि नहीं होती होगी जो तुम्हारे नीम की कड़वी ले आने की प्रतीक्षा करेंगे? मूर्खतापूर्ण बातें मत करो, चलो उठ जाओ यहाँ से। अभी थोड़ी देर में राजा आएंगे तो हमें उनके लिए व्यवस्था करनी है, समय नहीं है हमारे पास, निकलो यहाँ से। इस प्रकार सैनिकों ने लांदी माता को मंदिर में प्रवेश नहीं करने दिया और निराश होकर वह तो वापस अपने घर लौट आई। हे प्रिय भक्तों, लेकिन क्या उन्हें चैन आया होगा? कैसे आ सकता है? माता का वात्सल्य जब तक अपने पुत्र को सुरक्षा ना देती तब तक चैन कैसे पड़ सकता है? लेकिन क्या करें, बेचारी लांदी माता मजबूर थी। पूरा दिन और रात को वह यही सोचती रही, हे प्रभु, मेरा पुत्र नीम पत्ती की लेई की प्रतीक्षा कर रहा होगा और आज मैं उस तक नहीं पहुंचा पाई, उसका पेट दर्द कर रहा होगा तो वह बेचारा किसे जाकर कहेगा, हे प्रभु, कैसा दुर्भाग्य है मेरा। हे प्रिय भक्तों, अब अपने भक्त को ऐसी तकलीफ में देखकर हमारे जगन्नाथ जी को कैसे चैन आ सकता था?
वह तो किसी भी भक्त की एक पुकार पर दौड़े चले जाते हैं। तो यह तो फिर भी उनकी मैया थी जो प्रतिदिन उनके स्वास्थ्य के लिए एक विशेष व्यंजन लेकर आती थी। हे प्रिय भक्तों, यह लांदी माता का वात्सल्य प्रेम ही तो था जो कड़वी नीम लई को भी मीठा बना देता था। बस फिर जगन्नाथ जी उस रात अपने महल से निकल पड़े और सीधा पहुँचे लांदी माता की कुटिया में। हे प्रिय भक्तों, जगन्नाथ जी के आगमन से लांदी माता की कुटिया में प्रकाश फैल गया। जैसे ही उन्होंने अपने सामने जगन्नाथ जी को खड़ा हुआ पाया तो बस वह देखती ही रह गई। उनका पुत्र उनके सामने खड़ा था। क्या वह सपना देख रही है या फिर हकीकत है, यह उन्हें कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। लेकिन उन्होंने देखा तो जगन्नाथ जी का चेहरा शुष्क और कांतिहीन हो गया था। अभी तो मैया सोच ही रही थी कि यह कैसे हुआ, तभी जगन्नाथ जी ने कहा, मैया आज तुम मेरे लिए नीम की ले लेकर क्यों नहीं आई? आज मैंने इतनी सारी मिठाई यही सोचकर तो खाई थी कि मेरी मैया आएगी तो नीम की लई से सब हजम हो जाएगा, लेकिन आज तुम आई नहीं और अब मेरा यह पेट देखो कितना बड़ा हो गया है और दर्द भी कर रहा है। देखो देखो, तुम मुझे आज भूल गई मैया। यह सुनते ही लांदी माता उठकर खड़ी हो गई और उनकी आंखों से सावन भादों की वर्षा होने लगी। अभी तो वह कुछ कहती, इतने में ही जगन्नाथ जी वहां से अदृश्य हो गए। भगवान भी कभी-कभी ऐसी लीला करते हैं कि अपने भक्तों को तड़पता हुआ छोड़ देते हैं। भक्त और भगवान दोनों स्थिति में भी एक विशेष रस का आस्वादन करते हैं। बस ऐसा ही कुछ हुआ लांदी माता के साथ। ना तो वह कुछ भगवान को बोल पाई और ना अपनी पीड़ा किसी को सुना पाई। वह रात भर रोती रही। हे प्रिय भक्तों, हमारे जगन्नाथ जी, उन्हें किस समय कहाँ जाना है वह उन्हें भली भांति ज्ञात होता है। तो लांदी माता से मिलकर सीधे वे चल पड़े राजा के महल में। लांदी माता से तो उन्होंने सिर्फ फरियाद की थी, लेकिन राजा को तो उन्होंने ऐसी डांट लगाई कि पूछो मत। राजा के पास स्वप्न में जाकर सीधे उन्होंने यही कहा, तुम यहाँ आराम से सो रहे हो और वहां मेरी मैया रो रही है। पहले तो राजा को समझ नहीं आ रहा था कि वह जाग रहे हैं या स्वप्न देख रहे हैं, लेकिन फिर भी वह सुनते रहे।
जगन्नाथ जी ने आगे कहा, लांदी माता मुझे अपने पुत्र की तरह प्रेम करती हैं और मैं भी उन्हें अपनी माता मानता हूँ। प्रतिदिन वे मेरे लिए इतने प्रेम से नीम पत्ती की लेई बनाकर लाती थी, लेकिन आज तुम्हारे सुरक्षा कर्मियों ने उन्हें अपमानित करके निकाल दिया है। उनके हाथ में जो लेई का पात्र था उसे भी उन मूर्खों ने नीचे गिरा दिया। हे राजन, मैं इस अपराध को कभी भी क्षमा नहीं कर सकता। तुम कल सुबह उनके पास जाओ और नीम पत्ती की लेई के साथ उन्हें आदर पूर्वक मेरे पास लेकर आओ, तभी मेरा क्रोध शांत होगा। राजा भी कुछ बोलने का प्रयास करे तो उससे पहले ही जगन्नाथ जी तो गायब हो गए। उनका काम जो हो गया था। बस अगले दिन राजा स्वयं अपने मंत्रियों के साथ लांदी माता की कुटिया में गए। अपने घर में राजा और सैनिकों को देखकर बेचारी बुढ़िया माई घबरा गई। उन्होंने सोचा, कल इन सैनिकों ने डांट दिया था, कहीं आज राजा कोई दंड देने तो नहीं आया। उनको इस अवस्था में देखकर राजा ने कहा, हे मैया, घबराइए मत। कल मेरे सैनिकों ने आपके प्रति जो अपराध किया था उसके लिए मैं आपसे क्षमा मांगने आया हूँ। कृपया मुझे माफ करें। हमारे जगन्नाथ जी आपके हाथों से बनी हुई नीम की लेई खाना चाहते हैं। हे माता, आप कितनी सौभाग्यशाली हैं जो भगवान जगन्नाथ जी आपको माता स्वीकार करते हैं और प्रतिदिन आपके भोग की प्रतीक्षा भी करते हैं। तो आइए शीघ्र चलिए माता, आज से यह स्थान पवित्र तीर्थ के रूप में माना जाएगा और जब तक आप इस पृथ्वी पर रहेंगी तब तक आप स्वयं प्रतिदिन जगन्नाथ जी को यह भोग खिलाइएगा और आपके जाने के बाद भी आपकी याद में यह भोग प्रतिदिन जगन्नाथ जी को अर्पित किया जाएगा। राजा के मुख से यह शब्द सुनकर लांदी माता की आंखों में अश्रुओं की धारा बहने लगी। जल्दी से उन्होंने नीम की लेई बनाई और जगन्नाथ जी के पास जाकर बड़े ही प्रेम से अपने पुत्र को खिलाई। हे प्रिय भक्तों, तो यही रहस्य है कि उस दिन से लेकर आज तक भगवान जगन्नाथ जी को प्रतिदिन छप्पन भोग अर्पित करने के बाद एक विशेष व्यंजन अर्पित किया जाता है, उसे तिक्त भोग के नाम से जाना जाता है। लांदी माता को याद करते हुए आज भी हमारे भक्त वत्सल जगन्नाथ जी बड़े ही प्रेम से कड़वे भोग का भी आस्वादन करते हैं। तो ऐसे हैं हमारे जगन्नाथ जी और उनके अनोखे भक्त।
हे प्रिय भक्तों, कथा कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और जय जगन्नाथ अवश्य लिखेगा। हरे कृष्णा, जय जगन्नाथ। हे प्रिय भक्तों, तो आइए अब आषाढ़ मास महात्म्य के तेईसवें अध्याय का रसपान करते हैं। ओम नमो नारायणाय। हे प्रिय भक्तों, सभी मुनि व्यास जी से बोले, हे पुरुष श्रेष्ठ व्यास जी, आपने भारतवर्ष तथा पुरुषोत्तम क्षेत्र के अद्भुत गुणों का वर्णन किया है। उस क्षेत्र के उत्तम महात्म्य को सुनकर हमें बड़ी प्रसन्नता हुई है। हमारे मन में बहुत दिनों से एक संदेह है, उसका निवारण करने वाला आपके सिवा दूसरा कोई नहीं है। हम भूतल पर श्री कृष्ण, बलदेव और सुभद्रा के अवतार का रहस्य सुनना चाहते हैं। वीरवर श्री कृष्ण और बलभद्र किस लिए अवतीर्ण हुए थे? वे वसुदेव के पुत्र होकर नंद के घर में क्यों रहे? यह मर्त्य लोक सर्वथा निस्सार है, इसमें अधिकतर दुख ही भरा है। यह पानी के बुलबुले की भांति अत्यंत चंचल क्षण भंगुर है। इसकी भयंकरता इतनी बड़ी हुई है कि उसका विचार आते ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ऐसे संसार में उन्हें जन्म ग्रहण करने की क्या आवश्यकता थी? इस भूतल पर अवतीर्ण होकर उन्होंने जो जो लीलाएं की उनका विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। उनका संपूर्ण चरित्र अद्भुत और अलौकिक है। भगवान संपूर्ण देवताओं के स्वामी एवं सुर श्रेष्ठ हैं और पृथ्वी को उत्पन्न करने वाले तथा अविनाशी परमात्मा है। उन्होंने अपने दिव्य स्वरूप को मनुष्यों के बीच में कैसे प्रकट किया? जो भगवान संपूर्ण जंगम प्राणियों की गति है, वे मानव शरीर में कैसे आए? इसे देवता और दैत्य भी बड़े आश्चर्य की बात मानते हैं। हे महामुने, आप भगवान विष्णु के आश्चर्यजनक अवतार की कथा सुनाइए। भगवान के बल और पराक्रम विख्यात हैं, उनके तेज की कोई माप नहीं है। वे अपने अलौकिक चरित्रों के द्वारा आश्चर्य रूप जान पड़ते हैं। आप उनके तत्व का वर्णन कीजिए। भगवान पुरुषोत्तम देवताओं की पीड़ा दूर करने वाले और सर्वव्यापी हैं। जगत के रक्षक और सर्वलोक महेश्वर हैं। संसार की सृष्टि, पालन और संहार सब वे ही करते हैं। वे ही सब लोगों को सुख देने वाले हैं। वे अक्षय, सनातन, अनंत, क्षय और वृद्धि से रहित, निर्लेप, निर्गुण, सूक्ष्म, निर्विकार, निरंजन, समस्त उपाधियों से रहित, सत्ता मात्र रूप से स्थित, अविकारी, विभु, नित्य, अचल, निर्मल, व्याप्त, नित्य तृप्त, निरामय तथा शाश्वत परमात्मा है।
सतयुग में उनका विशुद्ध हरि नाम सुना जाता है। देवताओं में वे वैकुंठ और मनुष्यों में श्री कृष्ण नाम से विख्यात हैं। उन्हीं परमेश्वर की भूत और भविष्य लीलाओं को, जिनका रहस्य अत्यंत गहन है, हम सुनना चाहते हैं। फिर व्यास जी बोले, जो संपूर्ण देवताओं के स्वामी, सबकी उत्पत्ति के कारण पुराण पुरुष, सनातन, अविनाशी, चतुर्व्यूह स्वरूप, निर्गुण, गुण रूप, परम महान, परम गुरु, वरेण्य, असीम, यज्ञांग और देवता आदि के प्रियतम है, उन भगवान विष्णु को मैं नमस्कार करता हूँ, जिनसे लघु और जिनसे महान दूसरा कोई नहीं है, जिन अजन्मा प्रभु ने संपूर्ण चराचर जगत को व्याप्त कर रखा है, जो आविर्भाव, तिरोभाव, दृष्ट और अदृष्ट से विलक्षण है, सृष्टि और संहार को भी जिनका स्वरूप बतलाया जाता है, उन आदि देव पर ब्रह्म परमात्मा को मैं समाधि के द्वारा प्रणाम करता हूँ, जो संपूर्ण विकारों से रहित, शुद्ध, नित्य, सदा एक रूप रहने वाले और विजयी हैं, उन परमात्मा श्री विष्णु को नमस्कार है, जो हिरण्य गर्भ, हरि, शंकर तथा वासुदेव कहलाते हैं, जिनसे समस्त प्राणियों का तरण तारण होता है, जो सृष्टि, पालन और संहार करने वाले हैं, उन भगवान को मैं नमस्कार करता हूँ, जो एक होते हुए भी अनेक रूपों में प्रकट होते हैं, स्थूल और सूक्ष्म, व्यक्त और अव्यक्त, जिनके स्वरूप हैं और जो मोक्ष के कारण है, उन भगवान विष्णु को नमस्कार है, जो वास्तव में अत्यंत निर्मल ज्ञान स्वरूप होते हुए भी भ्रमपूर्ण दृष्टि के कारण भिन्न भिन्न पदार्थों के रूप में स्थित दिखाई देते हैं, जिनका आदि नहीं है, जो संपूर्ण जगत के ईश्वर, अजन्मा, अक्षय और अविनाशी हैं, उन भगवान श्री हरि को नमस्कार करके मैं उनके अवतार की कथा आरंभ करता हूँ। ध्यान पूर्वक सुनो। पूर्व काल में दक्ष आदि श्रेष्ठ मुनियों के पूछने पर कमल योनि भगवान ब्रह्मा ने जो कुछ भी कहा था, वही मैं भी आप लोगों से कहूँगा, जो अपने चारों मुखों से ऋक, साम आदि चारों वेदों का उच्चारण करते हुए तीनों लोकों को पवित्र करते हैं, जिनका प्रादुर्भाव एकार्णव के जल से हुआ है, असुरगण जिनके यज्ञों का लोप नहीं कर पाते, उन भगवान ब्रह्मा जी को प्रणाम करके मैं उन्हीं की कही हुई कथा आरंभ करता हूँ।
जिन्होंने सृष्टि के उद्देश्य से धर्म आदि को प्रकट किया है, उन अवक्त्य जन्मा ब्रह्मा जी के संपूर्ण मत का ही मैं वर्णन करूँगा। तत्वदर्शी मुनियों ने जल को नार कहा है। वह नार पूर्व काल में भगवान का अयन अर्थात निवास स्थान हुआ, इसीलिए वे नारायण कहलाते हैं। वे भगवान नारायण सबको व्याप्त करके स्थित हैं। वे ही सगुण और निर्गुण कहलाते हैं। वे दूर भी हैं और पास भी। उनकी वासुदेव संज्ञा है। ममता का त्याग करने पर भी उनका साक्षात्कार होता है। उनमें रूप और वर्ण आदि काल्पनिक भाव नहीं है। वे सदा शुद्ध, सुप्रतिष्ठित और एक रूप हैं। जब जब धर्म की हानि और अधर्म का उत्थान होता है, तब तब वे अपने आप को संसार में प्रकट करते हैं। पूर्व काल में उन्हीं प्रजापालक भगवान ने वराह रूप धारण करके थुथुन से जल को हटाया और रसातल में डूबी हुई पृथ्वी को अपने एक दाढ़ से कमल के फूल की भांति ऊपर उठा लिया। उन्होंने ही नरसिंह रूप धारण करके हिरण्यकश्यप का वध किया और विप्रचिति आदि अन्य दानवों को भी मार गिराया। फिर वामन अवतार लेकर माया से बलि को बांधा और दैत्यों को जीतकर तीनों लोकों को अपने तीन पगों से ही नाप लिया। वे ही भृगु वंश में परम प्रतापी जमदग्नि कुमार परशुराम के रूप में उत्पन्न हुए, जिन्होंने पिता के वध का बदला लेने के लिए क्षत्रियों का संहार कर डाला। उन्हीं भगवान ने अत्रि कुमार प्रतापी दत्तात्रेय के रूप में अवतीर्ण होकर महात्मा अलर्क को अष्टांग योग का उपदेश दिया। त्रेता में दशरथ नंदन श्री राम के रूप में प्रकट होकर उन्होंने ही त्रिभुवन को भय देने वाले रावण का युद्ध में संहार किया। प्रलय काल में जब सारी सृष्टि एकार्णव में निमग्न हो गई, उस समय देवताओं के भी देवता जगतपति श्री विष्णु एक सहस्त्र युगों तक शेषनाग की शैया पर सोते रहे। वास्तव में वे योग निद्रा का आश्रय लेकर अपनी योग महिमा में स्थित हो गए थे। संपूर्ण चराचर जगत को उन्होंने अपने उदर में स्थापित कर रखा था। जन लोक निवासी सिद्ध और महर्षि उनकी स्तुति करते थे। उसी समय उनकी नाभि से एक कमल प्रकट हुआ, जो दिशा रूपी पत्रों से सुशोभित, अग्नि और सूर्य के समान तेजोमय और पर्वत रूपी केसरों से अलंकृत था। वह कमल ही पितामह ब्रह्मा जी का सुंदर गृह था। उसी में चार मुखों वाले देवादिदेव ब्रह्मा जी प्रकट हुए।
उस समय भगवान विष्णु के कानों की मैल से दो महाबली और महापराक्रमी दानव उत्पन्न हुए, जो ब्रह्मा जी को मार डालने के लिए तत्पर हो गए। उनका नाम मधु और कैटभ था। भगवान ने समुद्र रूपी शयन गृह से उठकर उन दोनों दुर्धर्ष दैत्यों का वध किया। ये तथा और भी भगवान की असंख्य लीलाएं हैं जिनकी मैं गणना नहीं कर सकता। इस समय अजन्मा भगवान के जिस अवतार का प्रसंग चल रहा है वह मथुरा में हुआ था। इस प्रकार भगवान की जो सात्विक मूर्ति है वही अवतार धारण करती है। वह प्रद्युम्न नाम से विख्यात है और सदा रक्षा कार्य में संलग्न रहती है। वह भगवान वासुदेव की इच्छा के अनुसार देवता, मनुष्य और तिर्यक योनि में अवतीर्ण होती है और उसी के अनुकूल स्वभाव बना लेती है। भक्त पुरुषों द्वारा पूजित होने पर वह उनकी मनोवांछित कामनाओं को भी पूर्ण करती है। इस तरह मैंने यहाँ भगवान के अवतार का रहस्य बतलाया है। भगवान विष्णु यद्यपि कृत कृत्य हैं, उन्हें कुछ करना अथवा पाना नहीं है, तो भी वे लोक कल्याण के लिए ही मानव रूप में प्रकट होते हैं। आगे श्री व्यास जी कहते हैं कि हे मुनिवरों, अब मैं संक्षेप से श्री हरि के अवतार का वर्णन करता हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो। भगवान इस पृथ्वी का भार उतारने की इच्छा से अवतार लेते हैं। जब जब अधर्म की वृद्धि होती है और धर्म ह्रास होने लगता है, तब तब भगवान जनार्दन अपने स्वरूप के दो भाग करके यहाँ अवतीर्ण होते हैं। साधु पुरुषों की रक्षा, धर्म की स्थापना, दुष्टों तथा अन्य देवद्रोहियों का दमन और प्रजा वर्ग का पालन करने के लिए वे प्रत्येक युग में अवतार धारण करते हैं। बहुत समय पहले की बात है, यह पृथ्वी अत्यंत भार से पीड़ित होकर मेरु पर्वत पर देवताओं के समाज में गई और ब्रह्मा आदि सभी देवताओं को प्रणाम करके खेद एवं करुणा मिश्रित वाणी में अपना सब हाल सुनाने लगी। सुवर्ण के गुरु अग्नि, गौओं के गुरु सूर्य तथा मेरे गुरु संपूर्ण लोकों के वंदनीय भगवान नारायण हैं। इस समय ये काल नेमी आदि दैत्य मर्त्य लोक में जन्म लेकर दिन रात प्रजा को कष्ट देते रहते हैं। सर्वशक्तिमान भगवान विष्णु ने जिस काल नेमी नामक महान असुर का वध किया था, वही अब उग्रसेन कुमार कंस के रूप में उत्पन्न हुआ है। अरिष्ट, धेनुक, केशी, प्रलंब, नर्क, सुंदासुर, अत्यंत भयंकर बलि कुमार बाणासुर तथा और भी जो महापराक्रमी दुरात्मा दैत्य राजाओं के घर में उत्पन्न हुए हैं, उनकी मैं गणना नहीं कर सकती। दिव्य मूर्तिधारी देवताओं, इस समय मेरे ऊपर महाबली और गर्वीले दैत्यों की अनेक अक्षौहिणी सेनाएँ हैं। हे सुरेश्वरों, मैं आप लोगों को बताए देती हूँ कि उन दैत्यों के भारी भार से पीड़ित होने के कारण अब मुझमें अपने को धारण करने की भी शक्ति नहीं रह गई है। इसीलिए आप लोग मेरा भार उतारिए। पृथ्वी का यह वचन सुनकर संपूर्ण देवताओं ने उसका भार उतारने के लिए ब्रह्मा जी को प्रेरित किया। तब ब्रह्मा जी बोले, हे देवताओं, पृथ्वी जो कुछ कहती है वह सब ठीक है। वास्तव में मैं, महादेव जी और तुम लोग सभी भगवान नारायण के ही स्वरूप हैं। भगवान की जो विभूतियां हैं उन्हीं की परस्पर न्यूनता और अधिकता बाध्य बाधक रूप से रहा करती हैं। इसीलिए आओ हम लोग क्षीर सागर के उत्तम तट पर चले और वहां श्री हरि की आराधना करके यह सब वृतांत उनसे निवेदन करें। वे सब की आत्मा है, संपूर्ण जगत उनका ही रूप है। वे सदा ही जगत का कल्याण करने के लिए अपने अंश से अवतार लेकर धर्म की स्थापना करते हैं। ऐसा कहकर ब्रह्मा जी संपूर्ण देवताओं के साथ क्षीर सागर के तट पर गए और एकाग्रचित होकर भगवान गरुड़ ध्वज की स्तुति करने लगे। ब्रह्मा जी बोले, हे सहस्त्र मूर्ति, आपको बारंबार नमस्कार है। आपके सहस्त्रों बाही, अनेक मुख और अनेक चरण हैं। आप जगत की सृष्टि, पालन और संहार में संलग्न रहते हैं। अप्रमेय परमेश्वर, आपको बारंबार नमस्कार है। हे भगवान, आप सूक्ष्म से भी अत्यंत सूक्ष्म, परम महान और बड़े बड़े गुरुओं से भी अधिक गौरवशाली हैं। आप प्रकृति, महतत्व, अहंकार तथा वाणी के भी प्रधान मूल हैं। अपरा प्रकृति मय संपूर्ण जगत आपका ही स्वरूप है। आप हम पर प्रसन्न होइए। हे देव, यह पृथ्वी आपकी शरण में आई है। इस समय भूतल पर जो बड़े बड़े असुर उत्पन्न हुए हैं, उनके द्वारा पीड़ित होने से इसके पर्वत रूपी बंधन शिथिल पड़ गए हैं। आप संपूर्ण जगत के परम आश्रय हैं। आपकी महिमा तो अपरंपार है। इसीलिए यह वसुधा अपना भार उतरवाने के लिए आपकी ही सेवा में उपस्थित हुई है। हम लोग भी यहाँ उपस्थित हुए हैं। ये इंद्र, दोनों अश्विनी कुमार, वरुण, रुद्र, वसु, आदित्य, वायु, अग्नि तथा अन्य संपूर्ण देवता यहाँ खड़े हैं। हे देवेश्वर, मुझे तथा इन देवताओं को जो कुछ करना हो उसके लिए आज्ञा दीजिए। आपके ही आदेश का पालन करते हुए हम लोग सदा संपूर्ण दोषों से मुक्त रहेंगे।
ब्रह्मा जी की इस प्रकार स्तुति करने पर परमेश्वर भगवान श्री विष्णु ने अपने श्वेत और कृष्ण दो केश उखाड़े और देवताओं से कहा, मेरे ये दोनों केश ही भूतल पर अवतार लेकर पृथ्वी के भार और क्लेश का नाश करेंगे। संपूर्ण देवता भी अपने अपने अंश से पृथ्वी पर अवतीर्ण होकर पहले से उत्पन्न हुए उन्मत्त दैत्यों के साथ युद्ध करें। इसमें संदेह नहीं कि अनेक प्रकार के अस्त्र शस्त्रों से चूर्ण होकर संपूर्ण दैत्य नष्ट हो जाएंगे। वसुदेव की पत्नी जो देवकी देवी है, उनके आठवें गर्भ से मेरा यह श्याम केश प्रकट होगा। भूतल पर अवतीर्ण होकर यह काल नेमी के अंश से उत्पन्न हुए कंस का वध करेगा। ऐसा कहकर भगवान श्री हरि अंतर ध्यान हो गए। अदृश्य हो जाने पर उन परमात्मा को प्रणाम करके संपूर्ण देवता मेरु पर्वत के शिखर पर चले गए और वहां से पृथ्वी पर अवतीर्ण हुए। एक दिन महर्षि नारद ने कंस से जाकर कहा, देवकी के आठवें गर्भ से भगवान विष्णु उत्पन्न होंगे जो तुम्हारा वध करेंगे। बस यह सुनकर कंस को बड़ा क्रोध हुआ और उसने देवकी तथा वसुदेव को कारागृह में बंदी बना लिया। वसुदेव ने यह प्रतिज्ञा की थी कि देवकी के गर्भ से जो जो पुत्र उत्पन्न होगा उसे मैं स्वयं लाकर दे दिया करूंगा। इसके अनुसार उन्होंने अपना प्रत्येक पुत्र कंस को अर्पित कर दिया। सुना गया है प्रथम उत्पन्न हुए छह गर्भ हिरण्यकश्यपों के पुत्र थे, जिन्हें भगवान विष्णु की प्रेरणा से योग निद्रा ने क्रमशः देवी के उदर में स्थापित कर दिया था। योग निद्रा भगवान विष्णु की महामाया है, जिसने अविद्या रूप से संपूर्ण जगत को मोहित कर रखा है। उससे श्री हरि ने कहा कि हे निद्रे, तू मेरी आज्ञा से जा और पाताल वासी छह गर्भों को एक एक करके देवकी के गर्भ में पहुंचा दे। ये सब कंस के हाथ से मारे जाएंगे। तत्पश्चात मेरा शेष नामक अंश अपने अंशांश से देवकी के उदर में सातवें गर्भ के रूप में प्रकट होगा। वसुदेव जी की दूसरी भार्या रोहिणी आजकल गोकुल में रहती है। तो प्रसव काल में वह गर्भ रोहिणी के ही उदर में डाल दे। उसके विषय में लोग यही कहेंगे कि देवकी का सातवां गर्भ भोजराज कंस के डर से गिर गया।
गर्भ का संकर्षण होने से रोहिणी का वह वीर पुत्र लोक में संकर्षण नाम से विख्यात होगा। उसके शरीर का वर्ण श्वेत गिरी के शिखर की भांति गौर होगा। उसके बाद मैं देवकी के उदर में प्रवेश करूँगा। उस समय तुझे भी यशोदा के गर्भ में अविलंब प्रवेश करना होगा। वर्षा ऋतु में श्रावण मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को आधी रात के समय मेरा प्रादुर्भाव होगा और तू नवमी तिथि में यशोदा के गर्भ से जन्म लेगी। उस समय वसुदेव मेरी शक्ति से प्रेरित होकर मुझे तो यशोदा की शैया पर पहुंचा देंगे और तुझे देवकी के पास लाएँगे। फिर कंस तुझे लेकर पत्थर की शिला पर पछाड़ेगा, किंतु आप उसके हाथ से निकलकर आकाश में ठहर जाएँगी। ऐसा करने पर इंद्र मेरे गौरव का स्मरण करके आपको सौ सौ बार प्रणाम करेंगे और विनीत भाव से अपनी बहन बना लेंगे। फिर आप शुंभ निशुंभ आदि सहस्त्रों दैत्यों का वध करके अनेक स्थान बनाकर सारी पृथ्वी की शोभा बढ़ाएँगी। भूति, सनंती, कीर्ति, कांति, पृथ्वी, धृति, लज्जा, पुष्टि, उषा तथा अन्य जो भी स्त्री नामधारी वस्तु है वह सब आप ही हैं जो प्रातः काल और अपराह्न में आपके सामने मस्तक झुकाएँगे और आपको आर्य, दुर्गा, वेद गर्भा, अंबिका, भद्रा, भद्रकाली, क्षेम्या तथा क्षेम करी आदि कहकर आपकी स्तुति करेंगे। उनके समस्त मनोरथ मेरे प्रसाद से सिद्ध हो जाएँगे। जो लोग भक्ष्य, भोज्य आदि पदार्थों से आपकी पूजा करेंगे उन मनुष्यों पर प्रसन्न होकर आप उनकी समस्त अभिलाषाएँ पूर्ण करेंगी। वे सब लोग सदा मेरी कृपा से निश्चय ही कल्याण के भागी होंगे। इसीलिए हे देवी, जो कार्य मैंने आपको बताया है उसे पूर्ण करने के लिए जाओ। ओम नमो नारायणाय। हे प्रिय भक्तों, तो इस प्रकार आज का यह अध्याय यहीं समाप्त होता है। अगले अध्याय में आप भगवान का अवतार, गोकुल गमन, पूतना वध, शकट भंजन, यमलार्जुन उद्धार, गोपों का वृंदावन गमन तथा बलराम और श्री कृष्ण का बछड़े चराना आदि वर्णन सुनेंगे।
तो हे प्रिय भक्तों, सभी प्रेम से बोलिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा राम रामा हरे हरे, हरे कृष्णा।